हालो हालो हां उसको लगा यार सुभम तो नई क्लास स्टार्ट आज की होगी और शुरू करेंगे ओसत्थ एवरेज मीन माध्ध एक यह बात है मैं समझते उसत होता क्या है लास्ट क्लास मैंं ऑपने थोड़ा सा डिसकस किया था कि उससत का दिया है एक का मतलब क्या होता है खर अंगर आपको अधार अरूर्छ दिया है अगर हと思います तृ multim पंधराई की 12 का उसच्छे मैं क्या मिल जाएगा उसने हमको सम मिल जाएगा यह मैंने रिक लीफ नॉलेज़स आपको दिया था पर आज उसको अपन डिटेल में डिसकस करेंगे किक है है तो डिटेल में डिस्कस करते हैं उसको का समझते आगी ओसत्थ क्या होता है तो basically school level पर हमने पढ़ा था कि ओस जो होता है तो सथ या फिर इसको अपन क्या बोलते हैं ऐवरेज दो इ Bonus या फिर मदी या मीडू बेल्व भी कह सकते के माद्य वेलियू या फिरमीडी वेल्व आप इसको कह सकते हो मीड वेल्व इसको आपन बोलते हैं ओसर तो जो ओसर कर वियक्ली स्कुल लेवल पर क्या होता था इस 도 कहुल लेवल पर होता था सम लुटम fight ऍेटा इपोन में नंबर ओफ डेटा इंदी मीडियम वाले टेंसन ना लो इसका मतलब होता है सर पदों का योग पदों का योग बटे पदों की संख्या. सुरू करेंगे बिल्कुल 0 level से काम को और थोड़ी देर में आपको पता चलेगा कि अपन लेवल बढ़ा चुके हैं. पर स्टार्डिंग लेवल पर बिल्कुल 0 से स्टार्ट करते हैं. चीजों को समझना सुरू करते हैं. तो पदाओं का योग बटे-पदाओं की संख्या, यह आपको ध्यान रखना है कि ओसत क्या होता है, तो ओसत जो basically होता है, पदाओं का योग बटे-पदाओं की संख्या, sum of data upon number of data, अगर आपने example के तुर इसको समझना चाहें, तो suppose मानलो मैं कुछ data ले रहा हूं, मैंने तीन data लिए कि hospital में तीन बच्चों का जन्म हुआ, एक hospital में तीन बच्चों का जन्म हुआ, पहले बच्चे का जो weight है, वो है 3 kg, दूसरे बच्चे का जो weight आया, वो आया 2 kg, तीसरे बच्चे का weight कितना आया, तीसरे बच्चे का weight आया 2 kg, 3 kg, 2 kg, 2 kg, तो अब आप से पूछ लिया क्या है तो आप क्या बताओगे उसथ वेड बराबर रिखोगे पदों का यूग मतलब सब 3 से तो बीरिवाइट करोगे तो जो भी आपका अंसर होगा तो यहीं आपका उस्यथ हो अब इसको फिर सेग बार समझते हैं, अगर मैं इसको sequence में arrange करूं, पहले 2 kg वाला, फिर 2 kg वाला और फिर 3 kg वाला, तो यहां से अगर हम देखेंगे तो इनका गेब जो है वो बराबर है, इनका difference जो है, common difference जो है, वो बराबर है, 2 से आधा बढ़ा है तो धाई, और धाई से आ 15, 20, 50 तक और आपसे पूछ ले, average क्या होगा, तो जो बीच वाली middle term होगी, जो meet term होगी, वही क्या कहलाएगी, average, पर यह कब होगा, जब उनका common difference क्या हो, same हो, जैसे यहां 0.5 का difference चल रहा है, अगर यह common difference same नहीं है, तो फिर middle term average नहीं होगी, middle term average तभी होगी, जब यह जो series है, इसका common difference क्या हो, सेम हो, सार्व अंतर सेम हो, सभी में जो अंतर हो, बराबर आए, तो ऐसा होगा, तो basic formula यह है, ठीक है, अब आपन चीजों को समझना सुरू करते हैं, अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए, मैंने एक series लिख दी, या अपन calendar बनाते है, calendar में क्या होता सर तारीक होती है, है न, यहां साथ तारीक है मालू, तो 8, 9, 10, 11, 12, यहां क्या जाएगा वापस से, मुझे लगता चाहिए, है न, तुम्हें क्या लगता है, मालूमी नहीं है, भई साथ दिन होते हैं, 8, 9, 10, 11, 12, 13, कितने दिनों के देखो जाए, रविवार, सोमवार, मं सखला क्या आएगा, 14 तारीक आएगा, यहां पर क्या आएगा, 21, फिर क्या आएगा, 28, आएगा, और मान लो, अगर केलेंडर में इतनी तारीक होती तो 35 भी आता, पर है नहीं, और फिलाहल मान लो, 35 है, तो मैंने एक साथ का पहड़ा ले लिया, हाँ या न, अगर यह कंट आएगा, 21 आएगा, क्लियर बात, तो यहां पर आभी जो हमने फार्मला देखा था, ओसत का, वो क्या देखा था, एवरेज इक्वल टो क्या होता है सर, सम अप डेटा पॉन में, नमबर ओफ डेटा, तो यह होता है फार्मला, पर इसको आपने एक फ्रेम में जमाते हैं, ज क्या लिख लेंगे, एवरेज, और सबसे सुरू में लिखेंगा अपन, नमबर ओफ डेटा, कितने पद है, कितने पद है, जैसे मान लो, मान लो, कि मुझे पांच पद दिये, कितने पद है, यह टोटल, पांच, मुझे एन का वेल्यू मान लो, पांच दिया है, मुझे नह अब उसने ये भी कह दिया कि इन सब को जोडने पर कितना आ रहा है इन सब को जोडने पर कितना रहा है 105 आ रहा है कितना रहा है 105 सम भी मुझे पता है क्या पता है मुझे सम तो अगर हमें कोई भी इन तीनों में से इन तीनों में से कोई भी दो चीजे अगर हमें पता है इन तीनों में से कोई भी दो चीजे अगर हमें पता है तो हम तीसरी निकाल सकते हैं इन तीनों में से कोई भी दो चीजे पता है तो हम तीसरी निकाल सकते हैं देखो मुझे क्या एक सो पांच को पांस से डिवाइड करो आंसर कितना आएगा अगर सम में अबरेज करोगे तो क्या आएगा नंबर आएगा और अगर आपको आवरेज निकालना तो सम को किसी डिवाइड करेंगे नंबर से कि अपको नंबर से डिवाइड करेंगे तो एव्रेज आएगा तो मैं इसको ऐसे यूज करने के वज़ाएं ही कर लूगा मुझे पता चल गया कि सर इन दोनों का मल्टिप्लाइड करने पर यहांता है इसमें इसका डिवाइड करूंगा तो यह आएगा और इससे डिवाइड तो basic formula हम कभी use करेंगे निवे से भी जो सुरू में लिखा था बस वह पता होना चाहिए जैसे मान लो यहां पर क्या लिखा है 51 प्राकरत संख्याओं का ओसद क्या होगा कितनी 51 51 प्राकरत संख्याओं का ओसद क्या होगा तो बहुत सारे बच्चे आलड़ी चीजे पढ़े ठीक है तुझरा कोसिस करो यार इसको बताने की कितना आना चाहिए एक कावन प्राक्रत संख्या प्राक्रत क्या हो तो यह बताओ ऐसी संख्या है जिनको हम गिनने के लिए यूज करते हैं counting numbers natural numbers होते हैं आप कभी रात में नेचर में बाहर निकलना तारे दीखें उनको गिनना कि अग्या करोगे है तरे दिखें तुनको तर्म किसी गिनोगे ही जीरो से गिनोगे क्या एक से गिनेंगे तो यह जो गिनने वाली संख्या है ने करें कि क्या बोलते हैं प्राक्रत संख्या है अगर मैं आपको भी काउंट कर तो क्या कहूंगा एक दो तीन चार पांच छो अगर डबल आगे तो दो दून जोड़ लोगा और सिंगल आ गया तो आधानी किनेंगे नेहें बढ़र है तो यह जो जो इ Delaware होना चाहिए आधा जωνेय आपने आप में कम्प्लीट नमबर ना चाहिए फॉजटी चुन अठेडव नहीं होना चाहिए तो यह क्या कहलाते प्राक्रत संख्या होता है जीरो इंक्लूड नहीं होता है तो इसने वहीं बात कि कि प्रत्थम 51 प्राक्रत तो प्रत्थम 51 क्या होगी पहले यह समझो एक होगा पहला फिर दो होगा फिर तीन होगा ऐसे कहां तक चलेंगे सराम 51 तक हमसे पूछा इसका ओसद अब अगर आप ओसद कैसे निकालोगी अकॉर्डिंग टू बेसिक फार्मला तो दिक्कत हो जाएगी क्यों क्यों क्योंकि बेसिक फार्मला क्या क्या कहता है कि एवरेज इक्वल टू क्या होता है साम अप डेटा पॉन में नंबर ओफ तो इसमे इसको अपन पहले डिसकस करके समझते हैं कि है क्या कहानी इसके पीछे है ना अगर मान लो मैं पांच नंबर लो एक धन दो धन तीन धन चार धन पांच मेरी बात को ध्यान समझना है ना तो इसको जोडने के दो तरीके हैं इसको जोडने के दो तरीके हैं एक तरीका क्या है 1 तरीका तुक यहां कि आप एक सिले के 50 तक जोड़ो कैसे कितना जोड़ा दो परामाानुजन की पक्छानते ओ तुम्हारे मित्र थे क्या के परोसी था लो तो रामा ऋचन की कहानी क्या है सर जब रामानम उचन छोटे थे ठीक है stick तो वह पीपल के निज़के नीचे बढ़ा कर तहें गुरु जी पढ़ाय करते थे आचारी हुआ करते थे या फिर गुरु वा करते तो उस ताइम में गुरुजी आलसी खोर हुआ करते थे अच्छे भी होते थे पर उसके गुरु थोड़े आलसी थे तो उसके गुरु ने क्या कहा कि आज बड़े ठके हारे से लग रहे तो उन्हें क्या कहा बच्चों को पीपल के पेड़ के नीचे कि भाई एक से सवतक सब् तो टीन डेस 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 एक सो एक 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 तक लिख मारी इस लिए तो एक सब्सक्राइब यही तक गिनती लिखिए और यही तो उससे बोला गया था लिकर दिया अब माधा खराब हुआ इसका जिसको आराम करना था तो उनने कहा कि चल ठीक है लिख लिया अब सब को जोड़ के बता इन सब क्या करना था हमको योग तो सारे बच्चे थे भीड में वो सब भीड़ गए एक और दो दो और तीन तीन और चार चार और पांच पांच और छे से कहा तक तो अब कब तक जोड़ोगे दिन भर तो और पहले आराम से चीजों को सोचा एक दो तीन चार पांच उसने केवल पांच तक की संख्याएं ली कितनी पांच तक की कितनी पांच तक और यह देखा कि मैं इनको कैसे कैसे जोड़ सकता हूं एक तरीका तो सब को आता पूरी दुनिया को पर क्या कोई दूसरा तरीका भ तो उसने दूसरा तरीका खोजा कि क्यों ना मैं कोई दूसरा तरीका खोजी तो उसने क्या किया उसने एक दिमाग यह दोडाया उसने देखा कि बीचो बीच वाला नंबर क्या है तीन है बीचो बीच में तीन है इधर चार है तो उसने इस चार के पास एक उधार लेके इस सब में चीजेह आप चाहे इसको जोड़ो चाहे अंसर वही आना है आयाना क्योंकि चीजे गई कही नहीं हे वहीं आप इसका collection करो या इसका ऐसान और यहां रो तो रामारजन को यहीं तरीका यहां लगाएं अब यहां पर लगाने पर क्या तरीका था जो तुम्हें नंबर दिख रहे थे ना अब रामारजन को क्या दिखने लग गए वह ऐसे दिखने लग गए जो तुम्हें एक दो तीन चार पांच दिख रहे ना रामारजन को मन की आ आमानुजन ने आखे बंद की तो उसको क्या दिखना चाहिए एक कावन दिखना चाहिए अब यह कावन कहा से आधे को समझ में आधे को नहीं आया है आ गया है यह जो मन की आखों से नंबर दिख रहा है यह जो नंबर है जो मन की आखों से दिख रहा है वो एक्चुल में बीच में क्या आएगा 51 और एक से 50 तक यहां तो क्लियर सी बात है कि यह दो नंबर छोड़ दिये यह दो छोड़ दिये तो बीच में क्या आ और यहां थोड़ा सा दिक्कत आती है हमको थोड़ी सी जादा नहीं पर चलो यहां थोड़ी सी आ रही है पर कभी सवाल ऐसा आ गया एक दो तीन और यहां पर लिख दिया 749 अब बोलो मिडल में क्या तो थोड़ी सी दिक्कत आएगी कि किधर कितरा छोड़ना पल्ले नहीं प चार पांच उसने क्या किया इसको सबको हटा दिया कि बीच में हो सकता है तीन नंबर हो बीच में हो सकता हजार नंबर हो पर मुझे उन सब में से केवल क्या चाहिए उन सब में से क्या चाहिए बीचो बीच वाला नंबर चाहिए क्या चाहिए सर बीचो बीच वाला तो उस जाना कितना था क्या गर दिया दो से डिवाइट तो यहां से एक और समझ मीची जा गई कि जब भी तुम्हें मिडल नंबर चाहिए ना तो फ़रस्ट प्लस तो बीच का नहीं आएगा डिवाइट टू करने पर आएगा पढ़ने पढ़िए चलो तो अब आप सोचो कि अगर मुझे यहां पर मिडिल टम निकालने यह योग निकलना है क्या बोला रामा जिन से योग निकालना है इन सबको जोड के बताना है तो रामा जिन दिमाग की ख सब वही है हैे है यहां पर वही कहानी है हम एक काम कर देसे सबसे पहले क्या पता करते मिडिल टम मतलब अवसर स्ब्सेद कर देखा हमने क्या देखा फास्ट प्लस लास्ट कितना होग एक सो दो और एक सो दो का अधा करोगे तो 51 यही आप का एवरेज एवरेज कितना आ गया 51 लिख दू बीच में अरे बीच में लिखू ना अब मुझे एक और चीज क्या पता है नंबर ओप टर्म कितनी है 101 तो पदों का योग कितना हो जाएगा सर 21 का 101 में गुणा करना है मतलब 51 का पाणा एक 101 बार बोलना है 51 का पाणा सबार दुनिया को आता है क्कावन गुणा सौक्ष ऐक सो पर मुझे कावन को बढ़ा कितनी बार बोलना एक सो एक बार मतलब एक बार एक कान और चाहिए तो एक अवन सो प्लस एक कावन सो इककावन कहते हो एक से लेके 101 तक की गिंती को आप जोड़ते हो तो आंसर क्या आएगा 5151, कहानी समझ में नहीं आई, थोड़ी थोड़ी आई, अब आपने सवाल पर आते हैं सर, नहीं आई है तो हम प्रैक्टिस करेंगे तो चीज़ आ जाएगी, इसमें क्या बोला है, 51 संख्याओं का हमें योग नहीं निकालना, क्या बोल क्या निकालना है, ओसत, ओसत मतलब क्य बरो बरे, हाँ, आप क्या पूछ रहे कुछ, उस तो बोला किसी ने, कुछ नहीं बोला, बढ़े आगे, अब मान लो, ये तो सवाल अपना हो गया, है ना, मान लो वो पूछ ले कि 1 से 51 तक ये पदों का योग क्या होगा, क्या पूछ ले, क्या पूछ ले सर, योग क्या हो तो वहाँ पर आपकी स्पीड होनी चाहिए, अगर तुमने इसको गुणा कोने में लिख दिया, और वहाँ कर रहे हो, तो तुम मारी पिच्चर फेल हो जाएगी, बहुत सारे बच्चे क्या करते कि यह आया, तो वो सीधा लिखेगा, 26 गुणा, 51, 1, 6, 1, 2, 2, 5, 3, 5, 2, 10, 213, 13, बोलो, 1327, जाय मातादी, देखो इदर, अब इदर ध्यान दो, मैंने थोड़ी पहले भी चिल्ला चिल्ला के बोला, कि एक्चल में गुणा का मतलब होता क्या है, एक्चल में गुणा का क्या मतलब होता है, कि इसका पहड़ा इतनी बार बोलना है, यही ना, जिसे 2, 3 20 का पढ़ा 100 बार आता है, 200, तो 50 बार में 300 आना चाहिए, 50 बार में 300 एक बार और 26, नहीं आया, तो डाइरेक्ट लिखेंगे, 1326, तो यही आपका योग होगी, अगर पूझता तो, अगर वो पूझता, तो योग निकल गया, एक से 51 तक जोड़ना कठिन काम था, पर अब वो चीजे समझोगे, तो आपके लिए कर जाओगे, अब कहीं लोग क्या करते हैं, कुछ फार्मले कि नहीं याद कियोंगे तुम में से भी, कि सर किसी भी कंटिन्यू सीरीज का सम निकलने एक फार्मला हमने पढ़ा था, n, n प्लस 1 डिवैड बाए 2, फाल तुम्हें टाइ चाहे 2, 4, 6 हो, चाहे 5, 10, 15, 20 का दिया हो, सब जगा योग निकल के देगा आपको, तो आपको यह फार्मले आप याद करने की रिक्वार्मेंट नहीं है, कितनी चीज क्लियर होगे तो आपना आगे बढ़ें, क्लियर है सब को भाई, नये, पुराने सब, अब नया, नया मत कहना कि मैं नया हूँ, आप पुराना हो चुका है, हाँ, कोई आज आया है, तो भी वो नया है नहीं है, वो भी पुराना ही हुआ है, क्योंकि अपन जीरो से काम करने, जरा आंसर बताओ, इसका क्या आना चाहिए, चलो, बताओ, जरा, प्रत्थम, कितनी, हम, तो, बताओ, पचास दिसमलों पाँच, इसका किसका आया है, साढ़े पचास, जरी गुठ, सही है कि गलत है, सही है, अपन डिसकस करते हैं, आगे, क्या लिखा है, प्रत्थम, सो, प्राकरस, संख्याओं का ओस्सद ही पूचा है, होसत का मतलब क्या सर, मिडिल टर्म, हमें क्या निकालना है, एक से सो तक का मिडिल टर्म निकालना है, एक से लेके कहां तक की गिंती है, हमारे पास, सो तक की, मिडिल टर्म निकालते हमें बहतर तरीके साथा है, सर, एवरेज मतलब क्या मिडिल टर्म, मिडिल मतलब क्या, फ विडियो भी आपके पास रहेगा और अभी आपको मिल जाएगा मतलब जैसे क्लास खतम होगी कि आदे घंटे के नंदर आपके पास अपलोड होके आ जाएगा तो इन फ्यूचर कभी आप देखना चाहो भूल जाओ कोई चीज तो रिवाइज महां से मार लेना अगर सब कुछ बहतर रहा और सब सही सही रहा तो अधिया रिक और कर लेंगे कि दिख्क्त है क्यों अ कि इस दिन तुम अप्सेंट रहे तो महां से देख लोगे कि आंसरा रहे बताओ ज़रा है एक सो अथीस कोने भाई क्लास में बेटना है 120 136 136 ठीक है बढ़े आगे कि इस लिखा वाद दिख रहा है सबको ना खुटा तो नहीं दिख रहा ज्यादा बोला है सर क्या बोला है कि एक सो तेरा से लेके एक सुन साट तक की सभी विसम संख्या है एक सो तेरा से एक सो नसा हट एक सो तेरा भी इनकूट करना है से और तक उसको भी लेना है है ना तो शुरुवाद 113 क्या विसम है सर और आखरी वाला कौन सा है और हमें इसका क्या निकलना है तो उस्थ हमें निकलते आता है अच्छा यह कंटीनिव सिरीज तो ही ना एक सो पंदर आएगा फिर 117 आएगा फिर 119 आएगा तो कॉमन डिफेरेंस क्या है सेम है ना और जब भी कंटीनिव सिरीज हो तो उसत क्या होता है मिडल टम ही होती है मिडल टम उसत तभी होगा जब सिरीज कंटीनिव हो अगर डेटा इधर उदर है जैसे मानलो मैंने एक दिन 200 रुपए कमाए एक दिन 100 रुपए कमाए एक दिन 200 रुपए फिर कमाए तो इस केस में मिड साथ आठ नंबर देगा जिनको आपको जोड के डिवाइड बाइड नंबर डेटा करना है अगर आपके बहुत जाला डेटा है तो फिर कहीं न कहीं वह कंटीनियू सीरीज काम करें होगी फिर कंटीनियू वह प्राकरत भी हो सकती है समसंख्याएं भी हो सकती है या कोई बहुत्तर पका दो सोबहुत्तर बटे दो तो 116 दोसो गाधा सो बहुत्तर गाधा छतीस 136 कि मैंने भी विसम ही ली है हां तो एवरेज सालो को समझो इसको कमझा भी आए ना जैसे मान लो मैंने विसम संख्याएं ली कितनी विसम कौन सी लो एक तीन लेलू एक तीन पाँच और नौ अब मेरी बास सुनना अगर मैं इसका होसाथ निकालूगा तो एवरेज के आएगा पाँच और तीन मिडल में कुछ हाई नहीं तो आना चाहिए आप तो ताध और पांच के बीच में क्या आएगा अच्छे इस केस में और भी आ सकता है इवन भी आ सकता है वो डिपेंड करता है नंबर उप टर्म कितनी है अगर बीच में इसी में से बच रहा होता तो तो और आता आपकी पीछे है नहीं अगर आप इनको तो भी 36 आएगा अगर इनको जोड़ो तो भी 36 आएगा पर रामानुजन का तरीका यह जोड़ेने का कुछ बास समझ में आई पर अभी हमसे योग पूछा नहीं है वो तो मैंने बता दिया आपको अभी हमारा टॉपिक क्या चल रह कर रहा है पर चुक्कि उसका यूज योग करने में होता है तो मैंने बता दिया है आपको समझ में आना चाहिए आगे बढ़ें सर किसी को डाउट अगला सवाल यह रहा आपकी स्कीन पर फोकट का जलो कि इनाम तो जन्वरी में मिलेगा अरे या रहुल ग्यारा सुर्पर है अभी नगत है किसी के पास है क्या पांच-पांच-सो इसके पास है अभी दे देंगे रह वापस तेरे से ले के हम खात हुए जाएंगे हाथ दे अब भी कप चाहिए देखो वापस क्लास के बात दे देंगे तब तक दुसरा को इखटा करो रहे लब भी या उससे पेसे ले और रहुल वो क्या नाम उसका रक्ति को बुलाना प्रथम सव तक की सभी समसंख्याओं को सद प्रथम चौ तक की जहानरा भई इसने सव तक बोला है सव संख्याओं नहीं बोला है क्या बोला सव तक उससे आगे मत जाना तो प्रथम सव तक की सम संख्या लेने तो पहली क्या जाएगी दो ऐसे आखरी क्या जाएगी तक बोलाए ये लो, खुश तक बोलाए सर उसने तो प्रथम 100, पहली 1 होती है एक सम नहीं होती है, भी सम होती है तो हमने कहाँ सुरू कहाँ कहाँ ही, 2 से और आखरी का क्या गया, 100 आगया इनका क्या पुछा हम से, ओसत तुम्हें पता है क्या जाएगा 51, संख्याय सम है, पर ओसत विशाम आ रहा है, ठीक है तो ओसत क्या हो जाएगा, average equal to क्या हो जाएगा सर, first plus last 102, बटे में क्या 2, 51 ओसत निकालने का दरी क्या कहता है first data plus last data दोनों को 8 करने पर sum, sorry, average नहीं आता, क्या करने पर आता है divide by 2 करने पर आता है तो कितना आ गया, एक कावन किसी को doubt यहां तक, आगे बढ़े अगला सवाल यह रहा हूँ बदा भई प्रथम सौ संख्याय का उसत क्या होगा बढ़े सर, सेम सवाल है, नहीं भईया सेम नहीं है वहाँ पर बोला था, सौ तक यहां पर सौ संख्याय लेनी है तो पहली तो सो चो दो ही आ जाएगी पर आखरी क्या आएगी, वो बताओ दो सो यह आएगी, सौ संख्याय लेनी है दो दो का पहड़ा चलना है, दो धाम दस होता है दस संख्यायों में बीस आता है दस तंख्याओं में, तो 100 में 200 आना चाहिए, नहीं समझ में आया ऐसा, तो क्या लिखनों आखरी का, 200, आखरी का लिख दिया सा हमने, 200, एवरेज क्या होगा, 1st plus large divided by 2, 102, 202, 100 एवरेज, यही आपका क्या हो गया, एवरेज, तब सवाल नहीं है, सरल है, अगर आप समझ के कर आगया क्या, कहा है रहे, पैसे तो दे भाई, देऊंगा क्या मैं उसको, तेरा हाथ हिम्मत नहीं होरे, पैसे छोड़ने की तेरे से, अर्थ एक सव का दे तू, पर क्या तुम गरीब लोग रहे, सब के सब, तुझे देखो, 50, 10, 20, आभी मान लो, कभी 6-7 वी से मांगता न तो वो इससे जादे खटे करके लिए आते, ला सब रुपे दे भई, एक काम कर दो सो दे, और चाहिए, अरे यार, तु आमीर आदमी निकला यार, ले ये वापस ले जा रहे भई, या, हाँ, पोन पर नहीं चलता ना भई या, सकती सर, आपका बहुत-बहुत आभार, आप आपने पार्टिसिपेट किया, और आपके पार्टिसिपेट से इनको समझ में आगी कहानी, कि पढ़ना कितना है, तो आप आएं और आपका इनाम रासी ले, एक मेनी के लाइबरी की फीस प्री रहेगी सर किया न, ये लो भाहिया, ये नगत पुरुसकार 1100, और जनवरी मे भी मिलेगा, फाइदे फाइदे, धन्यवासर आपका, और हमसे कोई हेल्प चाहिए, तो आप बिल्कुल बताना, आपन करेंगे भी या, ये अपने बाद चल रहा है, दादा, स्क्रीन सॉट लेना, चलो, पटवारी का दिया, और 50 में से 42 नमबर लेकिया है, और सायद मेरे PDF में डाला भी है, तो एक ये चीज़ भी मैंने एनलसिस की है, कि आप लोग क्या करते हो, टेस्ट देने में डरते हो, और डरता कोई है, जिसको ये डर है, कि मैं आखरी आँगा, और PDF में मेरे नाम आखरी में आख सब क्या सोचेंगे, तो कापी कहां गई तो, कल ठीक है, 23 नमबर भाले करके हैं, सर, इसा हो गया होगा, ध्यान नहीं दिया होगा, ठीक है, तो सर आप से रिक्वेस्ट है, कि अभी आप इमानदारी से पढ़ो, महनत करो, जनवरी में फिट टेस्ट होगा, अभी चल रहा है, नमबर, दिसम्बर का महिना है, जनवरी एंड में अपन टेस्ट लेंगे, तो वहाँ पर आपका स्कोर आना चाहिए, और उस केस में टॉपर का इनाम नहीं होगा, केवल, उस केस में अपन इनाम देंगे, दो- सबसे आखरी में आओगा, वो पहले टेस्ट देना, क्योंकि जिस दिन आप आखरी में आओगे न, उसके अगले दिन से पढ़ाई आपकी सुरू होगी, आपको बुरा लगना चाहिए, अगर आप बुरा नहीं लगेगा, हर्ट नहीं होगा, तो पढ़ाई आपकी नहीं हो होगेगा, आप अगर खुस हो, बहतर हो, तो आप तो मझे मानने लगे जाओगे, घूमोगे, फिरोगे, इंजवाई करोगे, पढ़ोगे, लिखोगे, बनोगे नवाब, यह सब याद है इनको, बस कोई चीज फार्मले वगर आद नहीं होते, कोई कोस्टन हो, वो याद न पांच के पहले, 19 गुणाज, गुणाज मतलब क्या पहाडा, गुणाज मतलब पहाडा, पांच के पहले, 19 गुणाज का उसद क्या होगा, अब, कितना अगो सर, अरे उसद पूछना हो, ओसद, तगड़ा किलकुलेसन कर रहा भे तू, कितना आया भाई, याद देको इंगलिज में बता हूँ, पांच के पहले 19 पहाड़े, तो पहला पहाड़ा 5 एकम 5, ऐसा 19 पंजे 55 आएगा अगरी में, बोलो हाँ या ना, और इसका एवरेज क्या आगा 100 का आधा कितना हो गया, 50, 40 क्यों बोल रहा हूँ भाई, एवरेज कितना हो गया, 50, देखे हैं, तुम्हें समझ में आ जागा है, सब आद में, पीडियाप में, कच कच कर रहा है, आना चाहिए यार, हाँ तो क्या जीवन पर वीडियो ही देखते रहेंगे, कभी एक्साम में वीडियो कहां से लेक्या आएगा, चलो बढ़ी बताओ जा रहा, 115 से 240 तक के सभी 5 के गुणजाओं का ओसत क्या होगा, 115 से, मतलब पहला क्या आजाएगा, 115 ही आजाएगा, और आखरी का क्या जाएगा, 240 भी आजाएगा, ओसती पूछा है हमसे, क्या होगा, 1st प्लस, last, 200, 300, 365, 365 का आधा बोलो कितना, 300 का आधा, 1,500, 430, 180, 182, क्या बात कर रहे हो, चलो, 355, खुस, आधा करोगे, तो 300 का आधा, 1,500, 50 का आधा, 25, 175, 177.5, 177.5, divide by 2 भी कर सकते हो, पर आप ऐसे भी समझ सकते हो, कि 355 का क्या मतलब होता है, सर, 300 है, 50 है, और 5 है, 300 का आधा, 1,500, प्लस, धाई, अरे हाँ या ना, मैंने कुछ गरत कर दिया क्या, अरे 50 है सर, ये 25 और ये, धाई, 157.5, तो आप दिमाग में कल्कुलेट कर सकते हो चीज़ें, जल्दी आंसर आएगा, बरो वर है या तक, किसे को डाउट, आगे बड़े भाई, खतम हो गया ये, संख्याओं का आउसत क्या है, जो 13 से भाज्ये, क्या लेना पड़ेगा, लेना, 13 के पहाड़े में, तो के बाद कौन से संख्याती पहले, 104, तेरी अठी 104, तो 100 के बाद, 100 से लेके 200 के बीच में, तो 100 के बाद सबसे पहले कौन से आती 104, ये 13 का पहाड़ा है सर, तो हमें उधर के तो चाहिए ही नहीं, 100 के बाद वाली ही चाहिए, और आखरी में क्या आएगा, आखरी में क्या आएगा, कि इंक यानवे चोड़ 104 में कितना आता है पिंच यानवे 195 तेरा का भाग देखे देखें इसमें तेरा कम तेरा बची छे तेरा पंजे आ रहा है अब मुझे बताओ कि मैंने तो लिख दिया क्या तुम यह कर पाओगे मतलब हाथ उठा दिया अपने तो सर भले हम कर पाएं पर अभी तो हाथ उठाओ तो कुछ तो सिखाएंगे क्यों कि देखो क्या करना है हमें 200 के पहले वाली चाहिए पहले 100 की बात कर देखो अगर हमें 100 के बाद वाली संख्या चाहिए जो 13 से पूर्णता डिवाइड होती है तो आप इसको 13 से भाग दो दे 13 से भाग तो भलो 13 साथी कितना हो गया सर इंक्याणवे माइनस करें इसको कितना बचा 9 अब सोचो यह 100 जो है यह 13 से पूरा पूरा भाग कब हो सकता है जब यह 9 नहीं रहे भाग जाने का मतलब क्या सेस्पल 0 आना चाहिए तो इसका मतलब स नहीं से गायब कर दो यह बचेगा ही नहीं अले हां यह ना तो इसका मतलब कि 9 मैनस करूंगा तो इंक्याणवे मिलेगा जो कि 13 से पुरा पूरा डिवाइड होता है पर मुझे 100 से बढ़ा चाहिए ता छोटा नहीं अगर मैं घटाने पर काम करूंगा तो 100 से छोटा हो जा की बात करें तो फिर से 200 को भाग दो किससे 13 से 13 का भाग दो आता है कि नहीं आता पढ़ा तेरा एकम तेरा बचा कितना अब मुझे आप बताओ मैं माइनस करूगी प्लस करूँ अगर प्लस करूँगा तो दोस्तों से आगे निकल जाओंगा जबकि मुझे 200 के अंदर रहना है तो मेरे पास्टों में से पांच माइनस करोगे तो लास्टों नंबर होगे एक सो 59 अभी किसको डाउट हो गया नही बोलेंगे अब हमको मतलब तो हमारा काम निकल लिया जाल इदा देखो 104 और 195 पहली संख्या यह होगी जो तेरा से डिवैड होती है और आखरी की यह होगी 100 200 के बीच में हमें चाहिए एवरेज तो फर्स प्लस लास्ट डिवैड वाई क्या कर दोगे तू कितना अंसर आया स 299 हो गया 299 का आधा करोगे तो 100 और 99 का आधा 50 असमलो 49.5 तो 100 और 49.5 149.5 यह आपका आंसर अरे इसे सोचो तो महारी मर जी चलो यह आंसर हो गया किसे को डाउट है यहां तक है तो सहीं सर पर अब ठीक है एक बार बता तो यह आप नहीं पूचते अगली बार देखेंगे कुछ बच्चे से सोचने वाले होते हैं क्लास में जिसको नहीं आ रहा है पर फिर भी नहीं पुछूंगा उस पा जुकेगा नहीं क्यों भाई कि देखो मोटिवेशन कैसे मिलता है मालूम है तकलीफों से मिलता है तो उन तकलीफों के बारे में पहले सोचना पड़ता है कि तुमने कभी सोचा है कि मैं बता हूँ कि अब रहें दो यार कि पुरा लग जाएगा तुमको भई आप लोग अब इसे कितने बच्चे हैं जो कमा रहें पैसा कमा रहें और खुद का खर्चा निकाल रहें एक दो पर खाप ही कि आपने गोबर करें वह गलत हैं तो अब आप सोचो कि आप में से कितने बच्चे जो दो रोटी आपको सुबर साम को मिल रही है उस दो रोटी की महनत को इमानदारी से काम में ब्यतित करने हैं बतलब पढ़ाई करने में लिए आपको भेज़ा ताप इमानदारी से कर दो पूरा टाइम ब्यतित पढ़ाई पे जा रहा है और आप इन फ्यूचर जो उन्होंने दो खिलाई तो उसका चार रिटन कर पाऊग कि इतनी पढ़ाई कोन कर रहा है कि इसे सोचो कि क्या कि देखो मतलब इनको बिल्कुल वही चीछ चाहिए कि मैं इमानदारी से अपनी दो रुटी वसुल करूंगी तो थोड़ा सा ध्यान रखोंगी जो हमें मिल रहा है हम तो खुद नहीं कमा रहे हैं और अभी जो कमा भी रहे वह उनका खुद का खर्चा निकालने में पंचर होने बिचारे तो सोचो पूरे परिवार का खर्चा सामने वाले कैसे निकालते होंगे अपने वाले माता-पिता हो दो-तिन भाई बहने दादा दादी भी होंगे उनका खर्चा भी मैडेसें वगेरा आजकल तो बिमार्या और रही है ना हर कोई बिमार हो रहा है तो कहीं जीवन में तुम्हारे साथ ऐसा ना हो तुम्हारे परिवार में तुम्हारी वाइफ हो हज्मेंड हो बच्चे हो दादा दादी हो मम्मी पापा हो और कभी आपके इतना पेशा भी ना बचे कि उनका इलाज ना करवा पाओ तुम्हारे सामें तड़फे और तुम उनको होस्पिटाल ना ले जा सको होगा ऐसा अगर आप नहीं मेहनत करो तो यह होगा क्योंकि हाथ कहां तक फेलाओगे और तुदर रहा है देश नहीं अब मान लो आपने घर में कोई दिक्कत आई और आपन किसी और के सामने हाथ फेला मतलब देश को आप ही गरीब कर रहे दूसरा कोई नहीं कर रहा है तो बस इतना ध्यान रखना कि हमने जो सुबह साम दो रोटी मिल रही हो खापी कि क्या करना उसको गोवर नहीं करना है के वल यह उसका अवसुल होना चाहिए चलो बही क्या अंसर आया बता हो जरा आप देखो कुछ को नहीं आता था ना अब जिनका अंसर नहीं आता तो उनका भी आ जाएगा अब वो मेहनत करेगा थोड़ी सी किन नहीं में ध्यान दूं यार आठ क्रमागत संख्याओं का योगफल क्या होगा जिनके बीच की दो संख्याओं का उसत च्छो है कहानी में कुछ भी नहीं है ऐसी आठ संख्या हैं सर कितनी संख्या है आठ आठ संख्याओं का जो उसत है वो कितना है आठ का नहीं बोल रहा वो बीच की दो का उसत तुम्हें किससे दे रहा है वह केवल बीच की कितनी दो कितनी होगी सर एक और इस दार उचार इन आठ संख्याओं में से दो संख्याओं का उसद छे है अब बीच की दो संख्याओं का उसद छे तो आट में यार बीच कहां से आ गई दो कि अच्छा दो आ रही है चलो यह तीन इधर में वही करने तीन इधर ठीक है तो बीच की दो संख्याओं का उसद कितना है सर अब मेरी बास सुनो ध्यान से उसद छे का क्या मतलब हुआ अच्छा एक और चीज ध्यान समझना उसद छे और क्रमागत संख्या है प्राक्रत व्रकत की बात वो करी नहीं रहा है इसका मतलब सीधा सा है कि यह मिडिल टम हमको दे रहा है बीच ओ बीच वाला नंबर है न अब सीधा हो चल रही है तो मिडिल इसका हो यह पूरे का हो एक ही बात है बीच की दो का उससद क्या हुआ दो और बार है आट जेक कितना हो गया। यहीं आपका अंसर समझने वाली बात थी था कुछ भी नहीं उसने पीच की दो संख्याओं का उस्सद भी वही होगा जो पूरी सीरीज का होगा एक बार ट्राय करके और देख लो चलो मान लो मैंने कुछ संख्या लिख लिए यहां पर क्या लिखूं आप बोलो बस ध्यान य चाहिए कुछ भी ओगे बरबर होना चाहिए क्या लिखूं कि साथ एकम साथ चौदा इक्कीस पाइस अटाइस पैंतीस टीक है कितने हमने पांच एक और लिख दो 42 अब सोचो बीच की दो संख्या कॉनसी है सर कि कितना होगया टोटल निका एक्कीस अठाइस कितना हो जाए कितने हैं झाल झाल सेल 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 पड़े होंगी देखो जरा वोप काट ड़ी खुल लेनी वो उसको उठाओ हाँ इसको झाल कि आप देख आ रही है लो भाई यह किसका अंसर आया अगर आपने यह कर भी लिया तो अगला कर पाओगें अगर यह सवाल आपने कर भी लिया है तो जिसके बाद जो आएगा वो नहीं कर पाओगे अच्छा सवाल है है ना लास सेकेंड लास कुछन इसके बाद एक और करेंगे फिर आपको छोड़ दें कोई दिक्कत नहीं पांच क्रमागत प्राक्रतिक का मतलब होता है है ऐह सब्सक्राइब मतलब limखे एक पांच जिर लाएं निस अकशल आपको कौई को पर पांच नमबर आप 10 और वो कितने हैं पांच हैं 300 और चार और पांच क्योंसे पांच हमें पता नहीं है कौन से पांच है हमें पता नहीं है बट होगए पांच अब वो कह रहा है कि तंख्याओं A B C D E का उसद देखें यहां लिख दू में क्या पर किसी तरीके सब लगा दो इस अगर में निकलना चाहूं तो मेरे पास तरीका एक तो यह की फर्स प्लस लाज्युएड बै-टू-a प्लस-e अपन में तूट यह उत्तर में है नहीं है मतलब उसत ये वाला नहीं एक और तरीका हमारे पास है मैं चाहूं तो C प्लस D भी कर सकता हूं अच्छा मुझे एक और तरीका कि मिडिल टम ही क्या होता है तो C क्या है एक तो आंसर आपका C हो गया ती तो उसत है सर क्यों मिडिल में आ रहा है और चुक्कि सिरीज कं प्राकरत है तो बीच वाला नंबर ही तो क्या C होना चाहिए तुम्हारे हिसाप से चलो एक तो C होना चाहिए पर एक बात और है सर क्यूकि क्यूंकि यह क्रमागत कुंझ संख्या प्राकरत प्राकरत मतलब गिनती है मतलब यह 20 होगा तो सोचो अगर यह 20 है तो इसमें दो ने पर भी तो यह ही आएगा। तो यही तो हुँ आणसर। बही पहली संख्या में दो जोड़े तो तो इसने नमबर पहुँच जाओगे और चुकि प्रकृस संख्या। तो गेप कितने गाए। एक एक का। इसमें एक बढ़ाओ गे तो इसमें बढ़ाओ गे तो यही हुई क्या क्लियर है बात मैं चाहतात एक और ऑप्सन डाल सकता था बी प्लस डी डिवाइट बाइट टू तो भी आंसर होता सही यह भी बीच कही लेता इसको जोडने पर आधा करने पर बीच में आ जाते तो यह भी आंसर हुआ तो अभी हमारे पास तीनों की तिनों क्या है मतलब आपना सही अंसर हो गया डी उप्रोक्त सभी अंसर और सथ ही है पर ले पड़ा पर यहां डिवाइट वाइट क्या लगा लोगे तू किसी को डाउट यहां तक अब अगर चीज़े समझ में आ गई है तो अगला सवाल आप करके बताओ क्या आनसर आना चाहिए बताओ भाई यह लेवल का था थोड़ा कॉस्ता ने एक्जामस में आया है पिछली बारों में तो पटवारी में ही आया है पुराने पेपर में 2013 या 17 में तो आप देख ले ना पर अच्छा सवाल था कहीं बच्चे क्या करते पहला सी लगा क्या गया कि उसका सी आ गया कि बच्चे का तो क्या अंसर है कि अरे चारों नहीं है कि या बात कर रहे हूं कुछ टाइपिंग मिस्टेक हुआ है क्या मिस्टेक नहीं हुआ है एक काम करना इसमें इसमें यहां पर यह कर लेना अब आपको देखू आंसर मिल गया यह भी तरीका है और पदों का योग बटे पदों की पांचों को जोड़ा पांच से डिवाइड कर दिया तो कितना आ गया और यहां कोई और लॉजिक लग रहा है क्या कौन सा प्लस फोर आ रहा है ए प्लस फोर करने पर प्रक्रतिशन क्या है ए प्लस फोर करने पर क्या आएगा अगर यह तो यह तो को नहीं है सर अगर a plus 2 होता को मैं कहता कि a plus 2 कने पर सी आ जाएगा तो अभी अंसर कुछ आ बी वाला है ना जो कि मैंने प्रिंट गलत किया हुआ है प्लस प्लस आएगा एक बार और चेख कि लो कहीं मिस्टेक तो नहीं है नहीं है सब सही है ठीक है बस वही होना था अच्छा मान लो अगर मैं ऐसे लिख दूँ ए बी सी डी इए एफ कि अध्य में आप अप लूकिया हो सकते है उसा दिकलना सीरी इस कि पहला नसर क्या हो गया कि एक अनसर यह क्णव्यों कि और क्याह सकता है सी-प्लस-ई-डिवैडेट्य चूंद सब्सक्रічकर निभेट्यके तो यह भी ऑसा तो सट निफी प्लस-एफ अपॉन में या प्लस घ आचा आगर मैं A में, उसत अपना ये ना, A में कितना जोड़ू, 1 प्लस 2 प्लस 3, A प्लस 3 भी ऊसत है, अचा C प्लस 1 भी तो ऊसत है, B प्लस 2 भी तो ऊसत है, नहीं है, E माइनस 1 भी तो ऊसत है, कहानी क्लियर होगे तुमको, यह एसे सवाल है जिससे तुम्हें कौंसेप्ट क्लियर होता है बहुत अच्छे से सवाल तो खुझ है पर अगर यह जिसने समझ लिया उसको सब क्लियर होता है कि हाँ उसत ऐसे सब तरीके से निकल सकता है अभी किसे को डाउट यहां तक आप जो भी काम कर रहे हो, एक साल की बात है, अपन दो रोटी खा रहे हैं, तो चार रोटी दे पाएं, ऐसा काम करो, तो आप सोचो कि क्या मुझे समय देना चाहिए, या फिर नहीं देना चाहिए, देना है तो 100% दो, नहीं देना है तो मत दो, ठीक है, पर कोशिस करो अपनी मंन में यह मत रखना कभी भी जीवन में कि यार में करता तो हो जाता यह मत रखना वस tú आप से हो जाना चाहिए और नहीं हो तो मन में यह कभी ना हो मैंने किएठी कोशिस नहीं हँआ बाद खतम हो गई यहां तक सफार hourly कुल पूंश्य कुल झाल झाल करता है